हेलो दोस्तों नमस्कार इश्टाक मारके सेरुटू चनल में आपका स्वागत है अभी हम बात करने वाले हैं NBCC India Limited की क्योंकि इसके संदर में अभी इसे लबग 500 करोन का आडर मिलता हुआ दिखाई दे रहा है जिसके बाद ये जो कमपनी हैं रॉकेट बनते हुए दिखाई दी है तो हम इसमें देखने की कोशिश करेंगे कि ये जो कमपनी को जो 500 करोन का आडर मिला है वो काहां से मिलता हुआ दिखाई दे रहा है और उसमें ये जो company हो फिलाल कौन कौन से काम करते हुए देखने को मिलने वाली है इसके अलावा इस company के संदर्व में जो इसका जून महिने का target निकल के सामने आया है उसे भी हम इस वीडियो में पूरा detail से देखेंगे और जानने की कोशिस करेंगे किया ये जो company है जून महिन हुआ है और ये जो company है 149 रुपे 45 पैसे प्रिटेट करता हुआ नजर आया है और ये जो तेजी निकल के सामने आई है वह फिलाल इसे जो आडर मिला है 500 करोन का उसके बाद ये तेजी आते हुई दिखाई दे रही है जबकि बात करेंगे उनकी चार्ट परटन की तो यहां पहिने में ये जो company है अपने shareholder को लगवा 72% के return लिकाल के दे चुकी है जबकि बात करें अगर हम ये till date की ये till date में जो company 70% के return लिकाल के दी है जबकि एक साल के अगर हम बात करें तो एक साल में इस company ने अपने shareholder को अच्छा खासा return लिकाल के देते हुए 237% बढ़ोतरी उसके उनके return में कर दी है जबकि बात करें हम maximum chart pattern की तो ये जो company list हुई थी 2012 में 36,32 पैसे पे तब से लेके अभी तक ये 200% के return लिकाल के दे चुकी है अगर बात करें इसके जो order मिले हैं वो कहां कहां से मिलते हुए दिखाई दिये हैं तो ये हां पे आप देख रहें 5 June का date बड़ा हुआ है और इसमें ये बताया जा रहा है कि जो NBCC India Limited है उसको ordinary course में ordinary business में इसे अच्छा खासा order मिलता हुआ दे रहा है अब मगर बात करें इसके पहले order की तो यहां पर आप देख रहें कि जो central government health scheme चलाई जा रही है मुंबई में उसके त्रू इसे 112 करोण का order मिलत हुआ लगबग दिखाई दे रहा है और इसमें जो ये company है वो फिलाल construction करने वाली है multi facility health care complex का और ये जो है फिलाल मुंबई में काने नगर में ये फिलाप बनते हुए दिखाई देने वाला है उसके बाद अगर हम बात करें दूसरे जो प्रोजेक्ट है उसकी तो department आप जो social security and empowerment person and disabilities है वहां से इसे ओडिशा में लबकती 70 करोण के आजपास का आडर मिलता हुए दिखाई दिया है जिसमें ये construction करने वाली है integrated जो infrastructure complex है उसका और ये फिलाल आरगर डिस्टिक है ओडिशा का उसमें यहां पे बनता हुए दिखाई देने वाला है इसके अलावा आगे ये तिसरा इन्हें आडर मिला है वो फिलाल 82 करोण का मिलता हुआ दिखाई दे रहा है और ये भी फिलाल ओडिशा इस्टेट को आपरेटिव जो बैंक है वहां से मिलता हुआ देखने को मिल रहा है तो इसके अलावा ओडिशा से ही ये जो कंपनी है वो नबोदे बिद्या का ही ये कंस्ट्रक्शन करने वाली है जो संभलपूर दिस्टिक है ओडिशा में लगग साथा चार करोण में इसके अलावा ये जो देवगर है ओडिशा में वहां पे भी ये फिलाल नोगोदे बिद्याले बनाते हुए नजर आईगी साथे चार करोण में इसे आप से आप मिनिस्ट्री आफ एक्स्टरनल अफेर्स का न्यू देली में और वहां पे फिलाल एक सो तीस क्रोण का ये आडर प्राप इसे होता हुआ दिखाई दे रहा है इसके अलावा यूनियन बैंक आफ इंडिया जो की एक कवर्मेंट की ये बैंक होते हुए दिखाई देती है वह करोण के दिखाई दे रही है इसके साथ इसके आलावा वेहिकल निघम मेंटेट रवह पांच क्रोन का आडर प्राप्ट करते हुए दिखाई दे रही है और साथी साथ अगर हम बात करें लास्ट इसके आडर की जो की तेरावा नंबर है और आठ पीसियल जो लिम्ट से मनिफेक्ट्टर का प्रशन आफ इंडिया है वहां से लगवग धाई क्रोन का आडर ये प्र आती हुए देखने को मिल रही है अब मगर बात करें जून महिने के जो टार्गेट निकल के सामने आया है उसकी तो चुकी आप अभी हम देखे थे चार्ट पेटर जब देख रहे थे उससे में कि यह जो कंपनी है एक सो चालिस रुपे के आसपास ट्रीट करते हुए देख और रहे हैं बात करें है कि दो सो आच पास होता हुए दिखाल एो यई चुकी आप जान रहे कि बरतमान में जो लोकसभा भी चुना हुए थे उसमें जो बरतमान गवर्मेंट है उसी के सरकार बनते हुए दिखाई देने वाली है इसलिए जो जितने भी गवर्मेंट कंपनियां हैं आने वाले समय में आप देखेंगे कि हो सकता है अच्छी खासी तेजी दिखाते हुए भी नजर आ जाएं अब यह देखना दिलचस्प रहेगा कि जो एंबी सीसी इंडिया लिमिटेड है वो यह जो फर्स्ट अप टार्गेट सकेंड अप टार्गेट के साथ साथ जो थर्ड अप और पोर्स अप तार्गेट दिया जा रहा है उसमें यह जून महिने में कितने आती है तो इसका जो सबसे पहलत जो डाउन टार्गेट दिया जा रहा है वो एक सो बाईस रुपे के आसपास का दिया जा रहा है और यह जो कंपनी का जो सकेंड अप टार्गेट दिया जा रहा है वो एक सो नो रुपे के आसपास का दिया जा रहा है जबकि जो थर्ड आसपास का दिया जा रहा है तो इस हिसाब से आप कह सकते हैं कि इस company का जो range बताया जा रहा है वो 89 रुपे से लेके 201 रुपे के आसपास का range legal के सामने आता हुआ दिखाई दे रहा है और यह जो range legal के सामने आया है वो down target से लेके और जो last up target है वहां तक ये आता हुआ देखने को मिल रहा है अब ये देखना दिल्चस्प रहेगा कि जून महीने में क्या ये अप साइट का टार्गेट हिट करता है या लो साइट का और यहीं पे रिटेल इन्वेस्टर हैं उनको एक डिस्किलेमर देना चाहेंगे कि इस कंपनी में कोई कुए इस्समेंट करने से पहले अपने शरूर करते के इस झालत करना है और मोपनी मुकाबले ठोड़ाउटी होते हुए ब iç दिखाई तैंड़ रोप McKayas इंडिया का उनको अच्छा खासा प्रॉफिट भी होता हुआ दिखाई देता है इसलिए यह जो कंपनी है थोड़ा सा कम रिस्की देखने को भी मिलती है अथा इस कंपनी को आप अपने वाच लिस्ट में सामिल करिए और समय समय पे जो इसके संदर में डिबलेमेंट लिकल के सामने आ रहे हैं उस पे नजर बना के जरूर रखिए तो दोस्तों यह रहा आज का वीडियो इस चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन हिट करना तो बिल्कूल न भूलें ताकि नए वीडियो के जब्रेट से आपको इसे समय समय पे मिलता रहें जहीं द